हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है आपका अपने YouTube channel GK genius IQ में। आज के सेशन में हम बीस मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन करने वाले हैं जो कि आपके आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही जरूरी है। और ये सारे के सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड लिए गए हैं, प्रीवियस लिए गए हैं, कई बार एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन लिए गए हैं। तो ज़्यादा समय न लेते हुए आइए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। और आज के सेशन का हमारा पहला क्वेश्चन है, शीशे के सिक्के खाली स्थान ने गढ़े या बनाए थे। और ये चार ऑप्शन आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है सातवाहन राजवंश। आपको हमेशा याद रखना है कि शीशे के सिक्के सातवाहन राजवंश द्वारा गढ़ा या बनाया गया था। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि सातवाहन प्राचीन भारत का एक राजवंश था जिसके प्रथम शक्तिशाली शासक शातकर्णी प्रथम थे। ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। समुद्रगुप्त के इलाहाबाद स्तंभ खाली स्थान के द्वारा लिखा गया है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी हरिसेन। आपको हमेशा याद रखना है कि समुद्रगुप्त के इलाहाबाद स्तंभ हरिसेन द्वारा लिखा गया है। और आपको यह भी पता होना चाहिए कि हरिसेन समुद्रगुप्त के दरबारी कवि थे। ये आपको हमेशा याद रखना है कि हरिसेन समुद्रगुप्त के दरबारी कवि थे। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। बच्चा मनुष्य का पिता होता है, यह बात खाली स्थान ने कहा था। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है वर्ड्सवर्थ है। आपको हमेशा याद रखना है कि बच्चा मनुष्य का पिता होता है, यह बात वर्ड्सवर्थ द्वारा कहा गया था। यह आपको हमेशा याद रखना है। और आपको यह भी पता होना चाहिए कि वर्ड्सवर्थ का जन्म सात अप्रैल सत्रह सौ सत्तर ईस्वी को हुआ था तथा इनके निधन तेईस अप्रैल अठारह सौ पचास ईस्वी को हुआ था। ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि इनका जन्म सात अप्रैल सत्रह सौ सत्तर ईस्वी को हुआ था और इनका निधन तेईस अप्रैल अठारह सौ पचास ईस्वी को हुआ था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। भारत में दलहनी जनतंत्र के वकालत सबसे पहले खाली स्थान ने की थी। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन से आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही answer option C M N Roy. आपको हमेशा याद रखना है कि भारत में दलहनी जनतंत्र के वकालत सबसे पहले एम एन राय द्वारा किया गया था। ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। मतदाताओं को परिचय पत्र प्रदान करने की व्यवस्था खाली स्थान के चुनाव कानून में किया गया था। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए।
और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी 1975 ईस्वी में। ये आपको हमेशा याद रखना है। 1975 के चुनावी कानून में मतदाताओं को परिचय पत्र प्रदान करने की व्यवस्था की गई थी, ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। संविधान के संशोधन में खाली स्थान का अधिकार बराबर है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन है आपके पास है आंसर, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है राज्यसभा और लोकसभा। ये आपको हमेशा याद रखना है, संविधान के संशोधन में राज्यसभा और लोकसभा का बराबर का अधिकार होता है, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी पता होना चाहिए संविधान संशोधन की प्रक्रिया भाग 20 के अंतर्गत अनुच्छेद 368 में लिखी गई है। ये आपको हमेशा याद रखना है कि संविधान संशोधन की प्रक्रिया भाग 20 के अंतर्गत अनुच्छेद 368 में लिखी गई है और यह प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि इस संविधान संशोधन की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। दामोदर नदी घाटी का स्थापना खाली स्थान में की गई थी। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन है आपके पास आंसर, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी 1948 में। ये आपको हमेशा याद रखना है कि दामोदर नदी घाटी की स्थापना 1948 ईस्वी में की गई थी, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि दामोदर नदी की कुल लंबाई पाँच सौ बानवे किलोमीटर है, ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, ये आपको हमेशा याद रखना है कि दामोदर नदी की कुल लंबाई पाँच सौ बानवे किलोमीटर है और यह झारखंड के छोटे नागपुर के पठार से निकलती है, ये भी आपको हमेशा याद रखना है। यह झारखंड के छोटे नागपुर के पठार से निकलती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। खाली स्थान में एक भी ज्वालामुखी नहीं है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन है आपके पास आंसर, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। ये आपको हमेशा याद रखना है कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि महाद्वीपों की संख्या सात है, जिनके नाम एशिया, अफ्रीका, यूरोप, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका है। ये आपको हमेशा याद रखना है। सातों महाद्वीप के नाम एशिया, अफ्रीका, यूरोप, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका है। और ऑस्ट्रेलिया के अलावा सभी महाद्वीपों में ज्वालामुखी है, केवल ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है, ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। स्वेज नहर खाली स्थान को जोड़ती है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन से आपके पास आंसर, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए।
और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी भूमध्य सागर एवं लाल सागर को। ये आपको हमेशा याद रखना है कि सुएज नहर भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ती है, ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। किसी तरल पदार्थ के विशिष्ट गुरुत्व को जानने वाला यंत्र खाली स्थान है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन आपके पास आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है हाइड्रोमीटर। ये आपको हमेशा याद रखना है कि किसी तरल पदार्थ के विशेष गुरुत्व को जानने वाला यंत्र हाइड्रोमीटर है, ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। चंद्रमा पर सबसे पहले मानव सहित अंतरिक्ष यान खाली स्थान उतरा था। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन से आपके पास आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी अपोलो ग्यारह ही आपको हमेशा याद रखना है कि चंद्रमा पर सबसे पहले मानव सहित अंतरिक्ष यान अपोलो ग्यारह उतरा था, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि चंद्रमा पर पहला कदम नील आर्मस्ट्रांग द्वारा 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को रखा गया था। ये आपको हमेशा याद रखना है कि चंद्रमा पर उतरने वाले पहले व्यक्ति का नाम नील आर्मस्ट्रांग है और इन्होंने 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को चंद्रमा पर पहला कदम रखा था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। चीन की प्रसिद्ध दीवार की लंबाई खाली स्थान किलोमीटर है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन से आपके पास है आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी 6000 किलोमीटर। ये आपको हमेशा याद रखना है कि चीन की प्रसिद्ध दीवार की लंबाई 6000 किलोमीटर है, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि चीन का दीवार 2300 से भी अधिक साल पुराना है। ये आपको हमेशा याद रखना है कि यह दीवार 2300 साल से भी ज्यादा पुराना है और यह दीवार दुनिया के सातों अजूबों में गिनी जाती है। ये आपको हमेशा याद रखना है कि यह दीवार दुनिया के सातों अजूबों में से एक है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेपोलियन बोनापार्ट खाली स्थान का निवास था। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन से आपके पास है आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है फ्रांस। आपको हमेशा याद रखना है कि नेपोलियन बोनापार्ट का निवास स्थान फ्रांस था, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि फ्रांस की राजधानी पेरिस है, ये आपको हमेशा याद रखना है कि फ्रांस की राजधानी पेरिस है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर प्लीज हमें सपोर्ट करें। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। इक्तदारी व्यवस्था की शुरुआत खाली स्थान ने किया था। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन आपके पास है आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए।
और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी इल्तुतमिश, आपको हमेशा याद रखना है कि इक्तेदारी व्यवस्था की शुरुआत इल्तुतमिश द्वारा किया गया था, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी बता दें कि इक्तेदारी प्रथा एक ऐसी प्रथा थी जिसमें किसी राज्य के सैनिकों एवं उनके राज्य के अधिकारियों को वेतन के बदले भूमि दी जाती थी। आपको हमेशा याद रखना है कि इक्तेदारी प्रथा में सैनिकों एवं राज्य अधिकारियों को वेतन के बदले भूमि दी जाती थी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। वास्को डी गामा खाली स्थान को कालीकट पहुंचा था। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और कई बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। और ये चार ऑप्शन से आपके पास आंसर, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है चौदह सौ अंठानवे ईस्वी। आपको हमेशा याद रखना है कि वास्को डी गामा चौदह सौ अंठानवे ईस्वी को कालीकट पहुंचा था, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि वास्को डी गामा भारत की खोज में 8 जुलाई चौदह सौ संतानवे ईस्वी को निकला था और वह पहली बार 20 मई चौदह सौ अंठानवे को केरल के कालीकट पहुंचा था और यह एक पुर्तगाली नाविक था, ये भी आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर खाली स्थान में स्थित है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और ये चार ऑप्शन आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन डी मदुरई। ये आपको हमेशा याद रखना है कि प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर मदुरई में स्थित है, ये आपको हमेशा याद रखना है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। भारत की सबसे लंबी नदी खाली स्थान है और ये चार ऑप्शन आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन है गंगा नदी। आपको हमेशा याद रखना है भारत की सबसे लंबी नदी गंगा नदी है। ठीक है दोस्तों, और आपको ये भी पता होना चाहिए कि गंगा नदी की लंबाई 2525 किलोमीटर है। ये आपको हमेशा याद रखना है कि गंगा नदी की कुल लंबाई 2525 किलोमीटर है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि गंगा नदी से भी लंबी नदी भारत में सिंधु और ब्रह्मपुत्र है, लेकिन यह भारत में गंगा नदी की अपेक्षा कम दूरी तय करती है और इसी कारणवश भारत की सबसे लंबी नदी गंगा नदी को माना जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। रेबीज का इलाज की खोज खाली स्थान ने की थी। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और ये चार ऑप्शन आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही answer option C Louis Pasteur. ये आपको हमेशा याद रखना है कि रेबीज का इलाज की खोज लुई पास्चर द्वारा किया गया था, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको यह भी पता होना चाहिए कि लुई पास्चर ने 6 जुलाई अठारह सौ पचासी को रेबीज के टीके का सफल परीक्षण किया था। ये आपको हमेशा याद रखना है कि इस टीके का सफल परीक्षण 6 जुलाई अठारह सौ पचासी ईस्वी को हुआ था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। जल की कठोरता खाली स्थान की उपस्थिति के कारण होता है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों और ये चार ऑप्शन आपके पास है, आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए।
और इस प्रश्न का बिल्कुल सही answer option D magnesium bicarbonate. ये आपको हमेशा याद रखना है कि जल की कठोरता मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट की उपस्थिति के कारण होता है। ठीक है दोस्तों, और आपको ये भी पता होना चाहिए कि डी टू ओ भारी जल का सूत्र होता है। ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि भारी जल का सूत्र डी टू ओ होता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। मौलिक कर्तव्यों का विचार खाली स्थान से लिया गया है। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है दोस्तों, और ये चार ऑप्शन आपके पास आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। और इस प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन डी रूस के संविधान से। ये आपको हमेशा याद रखना है कि मौलिक कर्तव्यों का विचार रूस के संविधान से लिया गया है, ये आपको हमेशा याद रखना है। और आपको यह भी पता होना चाहिए कि भारतीय संविधान 26 जनवरी 1950 ईस्वी को लागू किया गया था, जिसे हम गणतंत्र दिवस के रूप में हर एक साल मनाते हैं। ये भी आपको हमेशा याद रखना है कि 26 जनवरी को हम हर साल गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं और इसी दिन भारतीय संविधान को लागू किया गया था। ठीक है दोस्तों, यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर प्लीज हमें सपोर्ट करें। धन्यवाद।